आज हम बनाएँगे Fulgobhi की सूखी सब्ज़ी बहुत ही अलग तरीके से और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमने गैस पर रखा है कढ़ाई। कढ़ाई के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे Fulgobhi। Fulgobhi को हमने पहले से ही डंठल से फूल अलग करके अच्छे से धो के काट लिया था। हमने यहाँ पे 500 ग्राम Fulgobhi लिया है। अब गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम रखे हैं। अब हम Fulgobhi को तेल के साथ अच्छे से मिला लेंगे और हल्का सा भूनेंगे और जैसे ही हल्का सा भूनेगा तो इसमें हम डाल देंगे दो से तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए आलू। आलू को भी हमने पहले से ही छील लिया था और काट लिया था, तो इनको भी हल्का सा भून लेंगे और थोड़ा ढक देंगे ताकि Fulgobhi का डंठल और आलू जो है अच्छे से पक जाए। अब इसका ढक्कन हटा के हम देखेंगे कि पका है कि नहीं, तो इनको और थोड़ा सा हम चला लेंगे और हल्का सा ही भूनना है, हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। अब हम सारे Fulgobhi को एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे फिर से सरसों का तेल दो से तीन चम्मच। और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे साबुत जीरा आधा चम्मच। जैसे ही जीरा तड़कने लगेगा तो इसमें हम डाल देंगे एक कटे हुए प्याज मीडियम साइज़ के। प्याज को हमने छोटे टुकड़ों में काटा है। अब प्याज को हम हल्का सा भूनेंगे और भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और प्याज के साथ हम नमक हल्दी को थोड़ा सा भून लेंगे, नहीं तो फिर हल्दी का खुशबू आने लगेगी। अब इनको थोड़ा सा चला लेंगे और जैसे ही भून जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो मसालों में हमने लिया है भुना हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच हमने लिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब मसालों को भी थोड़ा सा भून लेना, हमें ज़्यादा नहीं भूनना, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जो बहुत जल्दी जल जाते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक से दो चम्मच दही। दही को हमने मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया था, थोड़ा सा पानी मिला के। अब इसमें हम डाल देंगे Fulgobhi आलू को। अब जब भी दही डालें तो गैस का फ्लेम लो रखें, नहीं तो फिर गैस बंद कर दें, नहीं तो फिर दही फट जाते हैं। आप चाहे तो चम्मच से भी दही को फेंट सकते हैं। तो मसालों के साथ हम गोभी आलू को अच्छे से मिला लेंगे और भूनेंगे मसाला सूखने तक, क्योंकि इसमें से थोड़ा पानी निकल आ रहा है। तो थोड़ा सा हम गैस का फ्लेम इस टाइम हाई कर देंगे और भूनेंगे। अब इसी में हम डाल देंगे दो कटे हुए टमाटर मोटे टुकड़ों में और इनको भी अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, तीन गोली है हमने, जिनको हमने बीच से चीरा लगा लिया है। आपको तीखा जैसा पसंद है उस हिसाब से आप मिर्च डालें। अब इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला डालने से सब्जी का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो इनको भी अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो मत डालिए। अब इनको भी अच्छे से चला लेंगे और मिला लेंगे। तो ये सब्जी हमारा बन के तैयार है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप किसी के भी साथ खा सकते हैं, रोटी, पूड़ी या तो चावल के साथ। इसमें ख़ास बात यह है कि ये बहुत ही कम मसालों में बन के तैयार होता है। आपको बाहर से स्पेशल मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। घर के साधारण से मसालों से आप इस सब्ज़ी को बना के तैयार कर सकते हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है।
तो अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए थोड़ा सा भी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो के साथ।